Hello friends, कैसे हैं आप सभी? आज से मैं अपने चैनल पर एक सीरीज सुरू करने जा रहे हूं और जसमें मैं स्पेस रिलेटेड़ कोश्चन्स का जवाब दूगी यह कोश्चन्स ज्यादा भारी तो नहीं होंगे यह छोटे-छोटे कोश्चन्स होंगे जो कि हमेशा हम सभी के धिमाग में घूमते रहते हैं तो आज की दूसरी रिजय वो है ब्लैक होल पर तो चलिए हम कुछ कुश्चन्स लेते हैं और उनके आंसर स्टने का प्रयास करते हैं तो आज का सबसे पहला कुश्चन है वाट इस ब्लैक होल सच कहूं तो सुनने में ये साई चीज़े इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेट लगती हैं असल में उतनी होती नहीं है दर असल ब्लैक होल स्पीस का एक ऐसा रिजन है जिसके पास इतनी ज़्यादा ग्रैविटी होती है कि अगर आप उसके बाहर निकल न भी चाहो तो निकल नहीं सकते भले ही आप लाइफ के स्पीट से ही क्यों न ट्रैवल कर रहे हूं इन सौट अगर हम कहें तो ये आपके क्रश के लिए आपका जो लव है न एक्दम उसी के बढ़ावर है आप प्यार में तो पर सकते हो पर प्यार के भाहर नहीं आ सकते है आज का second question है कि what happens when we fall in a black hole सच कहूं तो इस question का answer बहुत ही ज़्यादा दुख बढ़ा है सच में ये आपके breakup का जो experience है न उससे भी ज़्यादा दुख देने वाला है अगर आप black hole में गिल जाते हो तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि black hole की gravity बहुत ही ज़्यादा होती है तो ये आपकी body को इतना ज़्यादा stretch कर देगा कि आपकी body टुखड़ों में बढ़ जाएगी आपकी body जितने ज़्यादा अंदर जाती जाएगी उतरे ही ज़्यादा टुकड़ों में बढ़ती जाएगी और तो और यहाँ time इतने धीरे धीरे भी देगा कि आखिर में बाहर से देख रहे हैं लोग भी इसे experience कर पाएँगे और फिर आप event horizon तक पहुँच जाएगे जहां से निकलना मुस्किल ही नहीं है बलकि नामुम्किन है और जब आप event horizon को भी पार कर जाएगे तो आप हमेशा के लिए वहीं पे trap हो जाएगे वैसे सच कहें तो किसी को भी नहीं बता कि आखे black hole में गिरने के बाद क्या होगा क्योंकि ये तो बस scientist का अनुमान है लेकिन अगर कुछ scientist को माने तो उनके कहना है कि अगर आप black hole में गिरते हो तो आप एकदम singularity के position पे आ जाओगे और कुछ एक का तो ये भी कहना है कि अगर आप black hole को पार करते हो तो श्टायद आप एक नई दुनिया का experience कर सकते हैं वैसे ये black hole के द्वारा हुए death को spagatification कहते हैं सुनने में कितना मनमोहक लगता है न पर है उतना ही ज्यादा खतरनाक तो बस आज के लिए इतना ही अगर आप की कुछ questions है तो आप comment में लिखके पूश सकते हो और आपको ये episode कैसा लगा आप मुझे ये भी बता सकते हैं तो stay tuned and thank you for watching